दोस्तों नमस्कार, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमारे फार्म के एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज आप देखिए मैं अपने फार्म पर खड़ा हूँ, यहाँ पर सारी गायें चरने के लिए गई है, सिर्फ एक इसको छोड़कर ये चरने के लिए बिल्कुल नहीं जाती है, ये हमेशा यहीं पर रहते हैं। और ये देखिए हमारे फार्म के सारे बछड़े इस साइड है, ये देखिए यहाँ पर छोटे छोटे जो दूध पीने वाले हैं। और दोस्तों आज हमारे फार्म पर एक बहुत बड़ी समस्या हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, हमारे फार्म की जो जीत है उसके साथ में एक बहुत बड़ी दुर्घटना हो चुकी है। चलिए चलते हैं फार्म में और आपको बताते हैं पूरी स्टोरी आखिर हुआ क्या है। मैं तो काफ़ी डर गया हूँ क्योंकि मेरे फार्म पर आज तक ऐसी दुर्घटना नहीं हुई है जैसा आज हमारे फार्म पर हुआ है। चलिए मैं आपको दिखाकर वहाँ पर चलते हैं और देखते हैं। अभी आप देखिए हमारे फार्म की जितनी भी गायें वो चरने के लिए गई है, तो वो कहाँ पर चरने के लिए जाती है वो भी मैं आपको दिखाऊँगा। आप देखिए यहाँ पर इस साइड से जगह है जहाँ पर हमारी फार्म की जितनी भी गायें रहती है वो सारी चरने के लिए जाती है। और हमने कम से कम है ना चार से पाँच बीघा ज़मीन रखी हुई है गाय को चरने के लिए। मतलब एक रहता है ना रेस्ट हो जाती है, गाय आराम से जाकर रेस्ट कर लेती है, तो ऐसी जगह हमने रखी हुई है। ये देखिए यहाँ पर ऐसे सारे फार्म में ये फैसिलिटी तो होनी ही चाहिए जहाँ पर आपकी गायें जाकर रेस्ट कर सके। अब दोस्तों आपको स्टोरी में मैं पूरी सुनाऊंगा, पहले हम चलते हैं जीत के पास में। आप देखिए हमारे फार्म की राधिका वो रही वहाँ पे, सारी बिल्कुल आराम से चल रही है। देखिए कुछ गायें वहाँ पे खड़ी है, कुछ यहाँ पे खड़ी है, कोई टेंशन नहीं है इन्हें। देखिए कितने आराम से सारी चल रही है। चलिए चलते हैं आगे। ये देखिए, और आपको आ, सारी डिटेल भी बताएंगे दोस्तों हुआ क्या है। और अभी आप देखिए मेरी तबीयत भी थोड़ी ख़राब है, फिर भी हम आपके लिए शूट कर रहे हैं क्योंकि व्लॉग आने बंद नहीं होंगे अब तो। ठीक है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट करके बताइएगा आपको कैसे लग रहे हैं ये व्लॉग, ज़रूर से बताइएगा। चलिए चलते हैं फार्म के अंदर आ गए। यहाँ पे आप देखिए जहाँ पर हमारे लगभग लगभग सारी गाय यहाँ पर ही चल रही है। ये देखिए ये हमारा अर्जुन है, ये हमारी गायत्री है। आप देखिए यहाँ पर ये हमारे फार्म पर एक और बछड़ा अभी तैयार हुआ है। और ये रही हमारे फार्म की दोस्तों जीत। अभी आप जीत को देखिए, इसका अडर देख के आपको कुछ समझ में आ रहा है। आपको पूरी स्टोरी सुनाऊंगा मैं कि आखिर इसके साथ में ऐसी क्या दुर्घटना हो गई है। चलिए हम नीचे चलते हैं फिर आपको सुनाएंगे। ये देखिए ये है अर्जुन। ये देखिए अर्जुन की अभी दोस्तों हेल्थ हाइट बहुत अच्छी होने लग गई है। ये देखिए, ये देखिए मेरे साथ में तो थोड़ा अच्छा ही बनता है। अर्जुन हो गया, एक अभी हो गया वो जा रहा वहाँ पे, इन दोनों की मेरे साथ में थोड़ी अच्छी बनती है। ये देखिए, और ये तो बहुत ही शानदार है, इसकी स्किन इतनी प्यारी है ना दोस्तों, बहुत बहुत शानदार। ये देखिए, ये देखिए इसके साथ में आ, क्या हुआ था आपको तो मैंने बताया था, थोड़ा सा इसके साथ में एक्सीडेंट हो गया था, नहीं तो ये तो अभी मतलब यहाँ पर बहुत बड़ा नंदी बन जाता। पर ठीक है, अभी भी इसकी रिकवरी अच्छी हो गई। आप देखिए यहाँ पे काफ़ी अच्छा हो गया अभी भी ये। ठीक है, तो अब चलते हैं जीत के साइड में। ये देखिए, तो उतरने की जगह कहाँ पर है, हमें वहाँ से आना पड़ेगा। चलो अब थोड़ी स्टोरी भी मैं आपको सुनाता हूँ कि हुआ क्या है दोस्तों। यहाँ पर रोज़ गायें चरने के लिए आती है। अब ये कल की बात है दोस्तों, ये जो इंसिडेंस हुआ है ये कल हुआ है। कल क्या होता है दोस्तों, हमारे फार्म की सारी गायें यहाँ पर चरने के लिए आती है पीछे के साइड, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो यहीं पर ही कल सारी गायें आई हुई थी। तो यहाँ पर जब गायें आई हुई थी ना दोस्तों, ये देखिए तो ये जो जीत है ये वहाँ पर जाके खड़ी हुई थी। तभी वो जो हमारा चराने के लिए जो आता है वो वहाँ जाकर देखता है कि भैया जीत को क्या हो गया। उसने मुझे फ़ोन लगाया कि भैया आप जल्दी आ जाइए, जीत जीत के, मैंने बोला क्या हुआ है? वो बोले कि भैया जीत जीत ने बछड़े को जन्म दे दिया। मैंने बोला जीत ने बछड़े को कैसे जन्म दे दिया यार, उसका तो ना महीने पूरे हुए थे ना ही कुछ भी। जब मैं आता हूँ वहाँ पर जाकर तो मुझे पता चलता है कि जीत ने एक बछड़े को जन्म दे दिया। ये देखिए, तो वहाँ पर जाकर मैं देखता हूँ तो मुझे पता चलता है कि उस बछड़े की ना तो आँख है, ना ही उसके शरीर पर बाल हुए हैं और ना ही उसका शरीर बना हुआ है। मतलब शरीर भी बिल्कुल छोटा, ना ही उसके शरीर पर बाल हैं, आंखें भी नहीं हैं, हाथ मतलब जो उसके पाँव रहते वो भी बिल्कुल छोटे छोटे, मुंह भी बिल्कुल छोटा सा। तो ऐसा उसका शरीर आधा अधूरा ही बना हुआ था। तो मैं देखकर तो पहले तो मैं बहुत डर गया, बहुत ज़्यादा डर गया। फिर मुझे पता चला कि गुजरात में भी एक बार ऐसा ही इंसिडेंस हुआ था। गुजरात में भी रमेश भाई रूपारेलिया के फार्म पर ऐसा कुछ हुआ था। तब जाके मुझे पता चलता है कि अरे हाँ यार, ऐसा भी कुछ हो सकता है फार्म के अंदर। वहाँ पर जाकर मैंने देखा ना, तो रमेश भाई रूपारेलिया के फार्म पे उन्होंने एक गाय की डिलीवरी हुई थी, तो वहाँ पर सिर्फ ढाई महीने का बछड़ा, दोस्तों ढाई से तीन महीने का बछड़ा बाहर आया था। और बिल्कुल आप सोचिए मेरे हाथ से थोड़ा सा बड़ा, इतना बड़ा बस दोस्तों। तो देख सकते हो ऐसा भी कई बार फार्म पे हो जाता है। अभी आप देखिए ये फर्स्ट लैक्टेशन की गाय थी और इसके साथ में हुआ था। और इसका अडर आप देखिए, ये देखिए अडर मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए ये अडर है इसका। तो दोस्तों ऐसा हुआ था। अब देखिए यहाँ पर जाकर मुझे पता चलता है कि ऐसा हुआ है हमारी जीत के साथ में, और जीत तो काफ़ी ज़बरदस्त थी। अब देखिए अभी अगर इसकी एज के बारे में बात करेंगे दोस्तों तो तीन से साढ़े तीन साल इसकी एज है। आप देखिए यहाँ पे, और कल इसने डिलीवरी दे दी। इसका अडर आप देखिए, मतलब एक दिन में सिर्फ इसका अडर इतना बाहर निकला है और इसने डिलीवरी दे दी। मतलब कुछ समझ में नहीं आया मुझे, ये नेचुरल होता है या फिर इसके पीछे कुछ कारण होता है। अगर आपको कुछ पता है तो हमें कॉमेंट में लिख के ज़रूर से बताइएगा। बाकी आप देखिए यहाँ पर अभी तो बिल्कुल ठीक है, इसे हमने डॉक्टर से भी इसका इलाज करा दिया था। आप देखिए यहाँ पे, ये देखिए काफ़ी ज़बरदस्त है, ये देखिए काफ़ी शानदार है, मतलब कहीं से कहाँ तक कोई समस्या नहीं आई है इसको। और अभी भी आप देखिए आराम से ये चरने के लिए आ चुकी है। इसको रात भर हमने रेस्ट भी दे दिया और जो कुछ इन्फेक्शन हो उसके लिए हमने इंजेक्शन भी इसको लगवा दिया। बाकी अब कोई समस्या नहीं आएगी जहाँ तक मुझे लगता है। बाकी आप देखिए इसकी हाइट हेल्थ भी काफ़ी अच्छी हो गई है। और इसका दोस्तों आज सुबह हमने दूध भी निकाला था, दूध भी दे रही है, इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, आराम से दूध दे रही है। यहाँ पर सारी गायों के साथ में चल रही है। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे कि भाई ऐसा कुछ हो सकता है कि शायद किसी गाय ने इसको मारा हो और कुछ ऐसा कुछ हो गया इसके साथ में, ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ है, कुछ भी नहीं हुआ है दोस्तों। बिल्कुल जो था वो बिल्कुल नेचुरल था, नेचुरली हुआ है। वो भी वहाँ पर कह रहे थे कि ये तो वहाँ पर चर रही थी और चरते चरते ही ऐसा हो गया, कुछ पता ही नहीं, उन्हें भी कुछ नहीं पता जो इनको चराने के लिए लेकर आते हैं। अभी आप देखिए, और दोस्तों कल हमारे फार्म पर ऐसा हो गया, आप देखिए ये फर्स्ट लैक्टेशन की अभी बछड़ी तैयार हुई है। और दोस्तों जब ऐसा हो जाता है तो काफ़ी बुरा भी लगता है फार्म पे, क्योंकि जो ऐसी बछड़ियाँ रहती है आपके फार्म पर वो हीरा रहती है, इनको बहुत मेहनत से तैयार करना पड़ता है। लगभग आप देखिए अभी ये तीन साढ़े तीन साल इसको हमने तैयार किया, अच्छी डाइट रखी, अच्छा दूध पिलाया। शुरुआत में इसकी मदर जो थी वो ये है, आप देखिए इसकी मदर है। और दोस्तों इसका भी मिल्क रिकॉर्ड ज़बरदस्त था, टॉप क्लास इसका मिल्क रिकॉर्ड था इस गाय का। और ये तो कंपटीशन भी जीत के आई थी। अभी आप देखिए थोड़ी बूढ़ी हो गई है तो अब ये कहीं अब ये दूध नहीं देती है, फिर भी इसकी हम अच्छी से सेवा कर रहे हैं क्योंकि इसने जीत जैसी शानदार बछड़ियाँ हमारे फार्म पर दी है। आप देखिए ये हमारे फार्म की सुरभि है और ये राधिका की बेटी, आपको बहुत सारे लोगों को पता ही होगा। अभी इसकी भी हेल्थ हाइट आप देखिए कितनी ज़बरदस्त है, ये देखिए यहाँ पे। और ये हमारे फार्म का अर्जुन, जैसे मैंने आपको बताया। और ये सारी गायें अभी चरने के बाद फार्म पर वापस आ गई है। इन्हें खुद को पता रहता है कि चरने के बाद हमें कहाँ पर जाना है और कितने टाइम तक चरना है, इन्हें खुद को ही पता रहता है, कोई समस्या नहीं आती है। ये देखिए यहाँ पे सांप है, ये देखिए सांप दिखा फार्म पे सांप हो गया। ऐसा भी कई बार होता है फार्म पे हमारे, क्योंकि बिल्कुल नेचुरल है। यहाँ पे पीछे यहाँ पे नदी है बहुत बड़ी, ये देखिए, ये देखिए अब सारी गायें पानी पी लेगी और फिर एक दो घंटे आराम से रेस्ट करेगी। फिर यहाँ पर एक बार फिर से हम यहाँ पर चारा डाल देंगे, सारी गायें खा लेगी। ये देखिए, वो देखिए हमारे फार्म की बाकी गायें भी आ रही है पीछे से और कुछ यहाँ पर आ चुकी है। राधिका सबसे पहले आती है क्योंकि ये लीडर है हमारे फार्म पर, सारी गायों को यही लेकर आती है यहाँ पे। ये देखिए ये है राधिका। और दोस्तों यही ऐसी गाय है जो सबसे ज़्यादा शांत रहती है और सबसे अच्छे से रहती है। और ये देखिए ये गुजरात से आया हुआ वो बछड़ा है, इसका कंपाउंडमेंट बिल्कुल ही अलग है। और ये राधिका की बेटी आप देखिए कितनी प्यारी है। राधिका जितनी भी बछड़ी देती है ना वो सारी ही ज़बरदस्त देती है दोस्तों, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं आती। मतलब मिल्क रिकॉर्ड में देख लीजिए, हाइट हेल्थ में देख लीजिए, ज़बरदस्त रहती है। ऐसा ही रिजल्ट जैसे मैंने आपको बताया था हमारे फार्म की जो सीता थी उसका रिजल्ट भी बहुत ही प्यारा था, आप देख सकते हो यहाँ पे। और अभी सारी यहाँ पर आ चुकी है, अब थोड़ी देर के बाद यहाँ पर सारी रेस्ट करेगी। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताएं और ऐसी वीडियोस के लिए हमें लाइक करें, ज़्यादा शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलता हूँ हमारे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।